Hello friends, this is Madhu and welcome to our YouTube channel aim with Madhu. दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो हम यूपी टेट की पर्यावरण अध्ययन की सीरीज़ कर रहे हैं उसका TOPIC नंबर थर्ड। TOPIC का नाम है आवास। इससे पहले इसके हम दो TOPIC कर चुके हैं, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो आप देख सकते हैं। और हमने सीटेट का भी पूरा ईवीएस का कंटेंट कर लिया है कंप्लीट, और उसका जो पीडीएफ है, नोट्स का जो पीडीएफ है, वो भी मैंने telegram चैनल पर अवेलेबल करा दिया है। अगर आपको उसकी पीडीएफ चाहिए नोट्स की तो आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। telegram चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये सीरीज़ भी कंप्लीट करने के बाद इसकी भी पूरा नोट्स का पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी हमारे telegram चैनल पर ही, और बाकी के और भी हैंड रिटन नोट्स वो भी आपको हमारे telegram चैनल से मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं TOPIC नंबर थर्ड आवास। दो TOPIC हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। कौन-कौन से परिवार हमने TOPIC कंप्लीट कर लिया है, ये आपका ऑफिशियल Syllabus है, इसके अकॉर्डिंग ही हम सारे कर रहे हैं। अपने परिवार का TOPIC हमने कंप्लीट कर लिया है। भोजन, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता भी हमारा कंप्लीट हो गया। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, इस वीडियो में देखेंगे आवास के बारे में। आवास का जो हमारा TOPIC है, मैं इस Syllabus के अकॉर्डिंग आपको सारे टॉपिक्स कराऊंगी, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि पहले मैं आपको जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, जैसे जिनसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे भारत की नदियाँ, पठार, वन और खेल खेल भावना, स्थानीय पेशे से जुड़े व्यक्ति और व्यवसाय, जो इम्पोर्टेंट TOPIC है जिससे ज़्यादा क्वेश्चन आने के चांसेस है, पहले मैं आपको वो TOPIC कराऊंगी बीच बीच में से। तो इस वीडियो में हम पहले आवास के बारे में देखते हैं। आवास के बारे में देखते हैं। आवास क्या होता है? किसी जीव जंतु अथवा पेड़ पौधे के रहने का स्थान जो जीवन यापन, वृद्धि एवं प्रजनन के लिए उपयुक्त भोजन, आश्रय एवं अनुकूल जलवायु प्रदान करता है, उसे जीव समूह या पादप समूह का आवास स्थान कहा जाता है। जो किसी जीव जंतु या पेड़ पौधे के रहने के लिए, उसकी वृद्धि के लिए, उसके प्रजनन के लिए भोजन, आश्रय और उसके अनुकूल जलवायु प्रदान करता है, उसे उसका आवास स्थान कहा जाता है। अब एक वर्ड है पारिस्थितिकीय निकेत। इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था ग्रीनेल्स ने। किसने किया था? ग्रीनेल्स ने किया था, और कहा था कि निकेत जो है वो विभिन्न प्रकार की जातियों एवं उपजातियों के स्थानीय वितरण की व्यवस्था है। निकेत क्या है? जो हम ज-, अ, विभिन्न प्रकार के जो जाति है, उपजाति है, उन्हें जो हम अलग-अलग समूह में बांटते हैं, उसकी व्यवस्था को बोला जाता है पारिस्थितिकीय निकेत। इसका सबसे पहले प्रयोग किया किसने किया था? वो किया था ग्रीनेल्स ने।
आवास के आधार पर अगर हम बात करें तो जीव जंतुओं को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। आवास के आधार पर जीव जंतुओं को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। कौन कौन से हैं? स्थलीय जंतु, जलीय जंतु और उभयचर प्राणी। स्थलीय जंतु कौन से होते हैं? जो स्थल पर रहते हैं। उसमें चीता हो सकता है, बाघ हो सकता है, गिलहरी, कुछ भी जो भी जंतु स्थल पर रहते हैं वो स्थलीय जंतु कहलाते हैं। जलीय जंतु कौन से होते हैं? जो पानी में रहते हैं, जैसे दरियाई घोड़ा, मछली, ऑक्टोपस, ये होते हैं जलीय जंतु। उभयचर कौन से होते हैं? उभयचर वे होते हैं जो पानी में भी रह सकते हैं और स्थल पर भी रह सकते हैं। उभयचर कौन से होते हैं? जैसे मेंढक, कछुआ, सांप, जो जंतु पानी में भी रह सकते हैं और स्थल पर भी। स्थलीय जंतु सिर्फ स्थल पर रहते हैं, वो पानी में नहीं रहते। जलीय जंतु सिर्फ पानी में रहते हैं और उभयचर जो होते हैं वो पानी और स्थल पर दोनों में रह सकते हैं, जैसे मेंढक, कछुआ, मगरमच्छ, सांप, इस तरह के जो जंतु होते हैं जो पृथ्वी पर भी रहते हैं और जो भूमि पर भी रहते हैं, स्थल पर भी रहते हैं और जल में भी रहते हैं, वो कहलाते हैं उभयचर प्राणी। अब स्थलीय जो जीव हैं इन्हें भी कुछ कैटेगरी में बांटा गया है। पांच तरीके से, पांच तरीके के ऐसे जंतु होते हैं। स्थलीय जीव की अगर हम कैटेगरी की बात करें, सबसे पहले है बिलकारी जंतु। बिलकारी ऐसे जंतु होते हैं जो बिल के अंदर रहते हैं। कैसे जंतु? जो बिल के अंदर रहते हैं, जैसे सांप हुआ, चूहा हुआ, इस तरह के जो जंतु होते हैं बिल के अंदर रहते हैं, इन्हें बिलकारी जंतु कहते हैं। धावी जंतु उन्हें बोला जाता है। धावी जो शब्द है वो धावक से बना है, जो तेज दौड़ते हैं उन्हें बोला जाता है धावी जंतु। घोड़ा, चीता, हिरण, इस तरह के जंतु को धावी जंतु बोला जाता है। वृक्षवासी जंतु किसे बोला जाता है? जो वृक्ष पर रहते हैं। ये बहुत इजी है, ये TOPIC आपको इस TOPIC में ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ही आप वर्ड देखोगे, शब्द देखोगे, उसी से उसका मीनिंग आपका बन जाएगा। जैसे वृक्षवासी जंतु जो वृक्ष पर रहते हों, कौन कौन से हो सकते हैं? स्लोथ हो सकता है, बंदर हो सकता है, तो इस तरह के जंतु होते हैं वृक्षवासी जंतु। वायवीय जंतु कौन से होते हैं? जो हवा में उड़ते हैं, जैसे चील, बाज, कबूतर, कुछ भी कोई भी पक्षी जो हवा में उड़ता है वो वायवीय जंतु हुआ।
एक होते हैं आरोही जंतु। आरोही जंतु कौन से होते हैं? जो दीवार और चट्टानों पर आरोहण करने वाले होते हैं। दीवार और चट्टानों पर, जैसे बिच्छू हुआ, मॉन्स्टर लिजार्ड हुई जिसे विस्खोपड़ा बोलते हैं, और छिपकली हुई, ये इस तरह के जंतु जो दीवार पर चलते हैं इन्हें बोला जाता है आरोही जंतु। हमने कौन-कौन से देखे जंतु? स्थलीय जो जंतु है उन्हें पांच भागों में वर्गीकृत किया गया है। कौन-कौन से है? बिलकारी जंतु, धावी जंतु। कौन-कौन से? बिलकारी जंतु, धावी जंतु, वायवीय जंतु, आरोही जंतु, ये है हमारे स्थलीय जंतु। अब नेक्स्ट देखते हैं आवास के आधार पर पौधों के निम्न वर्गों में, आवास के आधार पर पौधों को निम्न वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। पौधों का, इससे पहले हमने देखा जंतुओं का वर्गीकरण और अब देखते हैं पौधों का वर्गीकरण। कौन-कौन से पौधे हैं? समोभिद। समोभिद कैसे पौधे होते हैं? वे ऐसे पौधे होते हैं जो स्थल पर भी पाए जाते हैं, जिन्हें जल की सामान्य मात्रा की आवश्यकता होती है। ऐसे पौधे जो स्थल पर पाए जाते हैं और जल की सामान्य मात्रा में आवश्यकता होती है, ज़्यादा जल की इन्हें ज़रूरत नहीं होती। जैसे पपीते का पेड़ हुआ और केले का पेड़ हुआ, कोई फूल ले लीजिए आप, गुलाब का पेड़ हुआ, इस तरह के जो पेड़ होते हैं जिन्हें ज़्यादा जल की आवश्यकता नहीं होती, अगर हम इनमें ज़्यादा जल दे देंगे तो इनका जो तना है वो गलना शुरू हो जाएगा। तो जो सामान्य मात्रा में जिन्हें जल की आवश्यकता होती है वो होते हैं समोभिद। नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो है जलभिद। कौन सी जलभिद? जो जल में रहने वाले पौधे होते हैं, जैसे लोटस यानी कि कमल का पौधा और सिंघाड़ा, ये होते हैं जलभिद। नेक्स्ट है मरुभिद। मरुभिद कौन से होते हैं? पानी की कमी वाले स्थान पर उगने वाले पौधे, इन्हें रेगिस्तानी पौधे भी कहा जाता है। कौन से पौधे होते हैं मरुभिद? जो जो पानी की कमी वाले क्षेत्रों में उगते हैं, यानी कि जो रेगिस्तानों में उगते हैं, जैसे कैक्टस हुआ, और एक राजस्थान में बहुत ज़्यादा पाया जाता है वृक्ष जिसे खेजड़ी बोलते हैं, इसे भी पानी की बहुत कम आवश्यकता होती है। राजस्थान का राज्य वृक्ष भी है खेजड़ी। तो खेजड़ी हुआ, कैक्टस हुआ, इस तरह के पौधे जो रेगिस्तान में पाए जाते हैं, इन्हें पानी की बहुत कम आवश्यकता होती है, इन्हें बोला जाता है मरुभिद। आवास के आधार पर पौधे तीन भागों में वर्गीकृत किए जाते हैं, समोभिद, जलभिद और मरुभिद। समोभिद कौन से होते हैं? जो स्थल पर पाए जाते हैं और जल की सामान्य मात्रा में इन्हें आवश्यकता होती है। जलभिद होते हैं जल में रहने वाले पौधे, और मरुभिद होते हैं जो रेगिस्तान में, मरुस्थल में यानी कि रेगिस्तान में पाए जाते हैं।
अब कुछ पॉइंट्स देखते हैं। ये आपके एस की बुक में ही दिए हुए पॉइंट है तो मैंने इसमें इंक्लूड कर दिए कि ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवार और फर्श को कीटों से दूर रखने के लिए लीपते हैं। ये क्वेश्चन आपसे पूछा भी गया था कि गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवार और फर्श को लीपा जाता है और क्यों लीपा जाता है? ताकि कीट जो है, कीड़े जो है वो दूर रहे, कीड़े ना लगे, इस वजह से लीपा जाता है। भारी वर्षा वाले स्थान पर मकान जो होते हैं वो मजबूत बांस के खंभों पर बनाए जाते हैं। यह तीन से पाँच मीटर की ऊंचाई पर बनते हैं। इस प्रकार के मकान सामान्यतः जो है वो असम में बनाए जाते हैं, जहाँ ज़्यादा बारिश होती है, जैसे कि असम में तीन से पाँच मीटर ऊंचे बांस के खंभों पर मकान बनाए जाते हैं ताकि पानी मकान के अंदर ना भरे। कौवा क्या है? कौवा एक ऐसा पक्षी है। कौवा क्या करता है? कौवा अपनी जो घोंसला है वो सबसे ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है। आप पेड़ पर देखोगे, जैसे नीम के पेड़ पर या फिर आम के पेड़ पर, वृक्ष की ऊंची डाल पर आपको कौवे का घोंसला दिखाई देगा। एस्किमो जो है, एस्किमो के घर को बेसिकली बोला जाता है इग्लू, उसका निर्माण करते हैं वे बर्फ से। एस्किमो अपने घर का निर्माण किससे करते हैं? बर्फ से करते हैं। ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है कि बर्फ से बने घर को क्या बोला जाता है, तो इसे इग्लू बोला जाता है। ततैया, चींटियां, दीमक, ये सभी क्या करते हैं? ये सभी रहते हैं कॉलोनी में। ततैया, चींटियां, दीमक, मधुमक्खी, ये सभी रहते हैं कॉलोनी में। मछली क्या है? मछली एक जलीय जीव है जिसे हम अपने घर में एक्वेरियम में रखते हैं। ये पॉइंट मैंने इसलिए इंक्लूड किया कि एक्वेरियम से आपका क्वेश्चन आ सकता है कि जिसमें मछली रखी जाती है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं हम एक्वेरियम। अब हम कुछ क्वेश्चन देखते हैं जो आपकी प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आगे भी काफ़ी चांसेस है पूछे जाने की। क्वेश्चन है कि पारिस्थितिक निकेत की संकल्पना को प्रतिपादित किया था। ऑप्शंस है सीसी पार्क ने, ग्रीनल्स ने, डार्विन ने या फिर ईपी ऑडम ने। तो अभी पढ़ा हमने किसने जो पारिस्थितिक निकेत है इसका सबसे पहले यूज किसने किया था? ग्रीनेल्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थलीय जंतु का प्रकार नहीं है? ऑप्शन है आपके बिलकारी जंतु, धावी जंतु, वृक्षवासी जंतु या फिर मरोभिद। तो स्थलीय जंतु के हमने पांच प्रकार पढ़े थे, उनमें से एक प्रकार कौन सा नहीं है? वो है मरुभिद, क्योंकि मरुभिद जो है वो जंतु का प्रकार नहीं, ये है पौधों का प्रकार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित का अध्ययन कीजिए। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। इस घोंसले को बनाने के लिए कई प्रकार की चीजें, यहाँ तक कि लकड़ी की शाखाएं और लोहे के तार भी होते हैं। एक चालाक पक्षी भी है जो अपना घोंसला नहीं बनाता और कोई के घोंसले में अंडे देता है। बेचारा कौवा अपने अंडे के साथ इन अंडों को भी सेता है। यह पक्षी कौन सा है? ऑप्शन है आपके कलचिड़ी, बसंत गोरी, कोयल या फिर शक्कर खोरा। तो इसका जो सही जवाब है वो है कोयल। कोयल क्या करती है? कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती। कोयल भी काली होती है, कौवा भी काला होता है। तो कोयल अपने जो अंडे होते हैं वो कौवे के घोंसले में रख देती है। कौवे को पता नहीं चलता, जब जैसे वो अपने अंडे सेता है उसी तरह जब बच्चे निकलने शुरू होते हैं अंडों में से तो को, कौवा अपने बच्चों के साथ उन्हें भी पालता है। जब बच्चे बोलना शुरू कर देते हैं तब पता चलता है कोए को कि ये उसके बच्चे नहीं हैं, क्योंकि काले ही बच्चे कोए के होते हैं, काले ही बच्चे होते हैं कोयल के। तो कोयल जो क्या करती है, अपना घोंसला नहीं बनाती, कोए के घोंसले में ही अपने अंडे रख देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राय ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से दीवारों और फर्श को लीपा जाता है। दीवारों दीवारों को और फर्श को लीपा जाता है, उन्हें क्यों ऐसा किया जाता है? ऑप्शन है आपके चिकना और साफ बनाने के लिए, खुरदुरा बनाकर घर्षण बढ़ाने के लिए, फर्श को प्राकृतिक रंग देने के लिए या फिर कीटों से दूर रखने के लिए। अभी हमने ये पॉइंट देखा है, फर्श को कीटों से दूर रखने के लिए गाय के गोबर से लीपा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंदर, शेर तथा चूहे के जो घर है वो क्रमांक कौन-कौन से हैं? बंदर का घर, बंदर कहाँ रहता है? बंदर पेड़ पर रहता है, शेर गुफा में रहता है और चूहा बिल में रहता है। ये तो बेसिक सा क्वेश्चन था, लेकिन ये आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कीट मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी में एक साथ नहीं रहता? ऑप्शंस है ततैया, चींटी, दीमक या फिर मकड़ी। तो कौन सा कीट कॉलोनी में नहीं रहता, समूह में नहीं रहता? मकड़ी। मकड़ी जो है अपना जाल बनाती है और जाल में बीच में अकेली रहती है, ये समूह में या फिर ग्रुप में नहीं रहती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का एक ऐसा राज्य है जहां पर अत्यधिक वर्षा होने के कारण वहां के लोग अपने घरों को बांस पर, बांस के जो खंभे होते हैं उस पर 3 से 5 मीटर ऊपर बनाते हैं। कौन सा राज्य भारत का ये हो सकता है? ऑप्शन है आपके उत्तराखंड, केरल, तमिलनाडु या फिर असम। तो इसका सही जवाब है असम। ये हम पीछे पढ़ चुके हैं कि असम में ज़्यादा बारिश होती है और बांस के खंभों पर असम में घर बनाए जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में पानी की कमी में, पानी की कमी वाले स्थान में उगने वाले पौधे को क्या कहा जाता है? ऐसा पौधा जो पानी की कमी वाले स्थान यानी कि मरुस्थल में, रेगिस्तान में उगता है, उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है मरुभिद। क्या बोला जाता है? मरुभिद। समोभिद क्या होते हैं? जो स्थल पर उगते हैं, पानी की सामान्यतः जरूरत होती है। जलोभिद जल में उगते हैं और मरुभिद जो रेगिस्तान में उगते हैं। तो यहाँ आपका जो TOPIC है वो आवास का कंप्लीट होता है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो मैंने इसमें ऐड कर दिए और ये क्वेश्चन पीछे भी पूछे जा, पूछे गए थे कुछ इसमें से क्वेश्चन और कुछ आगे भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन, आप ध्यान रखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट TOPIC के साथ। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें।